अयोध्या के भव्य ram mandir में 22 जनवरी को ठीक बारह बजकर बीस मिनट पर वैदिक विधान के साथ प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी। विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष आलोक कुमार के मुताबिक नए मंदिर का निर्माण विशेष तकनीक को ध्यान में रखकर किया गया है।
पत्थर का बनेगा, ना लोहा लगेगा ना Cement, क्योंकि लोहे और Cement की आयु सौ साल की है।
हम्म।
हमारा मंदिर तो हजार साल से ज़्यादा रहेगा। प्लिंथ के लिए जो पत्थर सोचा था वो पानी सोखने वाला पत्थर था, सोखता है तो छोड़ता भी है, इस प्रक्रिया में टूटता भी है, तो फिर ग्रेनाइट का बनाया।
हम्म। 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 हम्म।
मंदिर के मुख्य भवन के लिए राजस्थान से आया
हम्म।
और ये सब मिल करके वह विशाल और भव्य मंदिर, उसकी पहली मंजिल अब तैयार हो गई है।
हम्म। जी।
जहां जन्म हुआ था उस स्थान पर Ram Lala विराजेंगे।
आलोक कुमार के मुताबिक देश में मंदिरों के निर्माण के लिए मैनुअल्स उपलब्ध नहीं है। ऐसे में विशेषज्ञों की राय लेकर मंदिर के निर्माण कार्य को पूरा किया गया। जहां Ram Lala का जन्म हुआ था उस स्थान पर Ram Lala के दर्शन 40 फुट की दूरी से हो सकेंगे। हर व्यक्ति के पास करीब 20 सेकंड का समय होगा।
जो मूर्तियां उन्नीस सौ उनचास से पूजी जा रही हैं
हम्म।
वह तो पूजित होती रहेंगी, पर अभी क्या है कि 40 फीट दूर से देखना है भगवान को और एक व्यक्ति को 20 सेकंड मिलना होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सोचा कि इनके साथ में एक बड़ी मूर्ति हो, पांच, पांच फीट से ऊंची बड़ी मूर्ति दूर से दिखे और वो 5 साल के बालक की हो।
हम्म। हम्म।
अभी जो Ram Lala की घुटनों के बल वाली मूर्ति आती है वो तो साल डेढ़ साल के Ram Lala की है, ये 5 साल की है।
हम्म।
चेहरे पर बचपन भी हो, थोड़ी शरारत हो और ईश्वरत्व भी हो।
हम्म।
23 तारीख से, 23 जनवरी से ये मंदिर सर्वसाधारण के लिए खुला है।
खुला है और वो 40 फीट दूरी से आप उस भव्य मूर्ति को देख सकते हैं।
हाँ, दिखेगी, अच्छे से दिखेगी, बहुत व्यवस्थित ढंग से बनाई है।
हम्म। हम्म। और क्राउड मैनेजमेंट का भी आपने वहां पर तैयारियां किया है पूरा।
क्राउड मैनेजमेंट के लिए हम लोगों ने राइट्स को भी एंगेज किया था।
हम्म।
RITES, Larsen and Toubro, Tata और हम, हम सब ने मिलकर के वो पैटर्न्स बनाए हैं और वहाँ की सरकार ने उसके हिसाब से सड़कें और बाकी सब सुविधाएं, इंफ्रास्ट्रक्चरल सपोर्ट जो चाहिए थी टाउन में, वो सरकार ने पूरी उपलब्ध की।
हम्म। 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 ram mandir के निर्माण के लिए विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं ने राम मंदिर ट्रस्ट की सहमति से करीब साढ़े बारह करोड़ परिवारों से कुल तैंतीस सौ करोड़ रुपए जमा किए। दिल्ली से सचिन गुप्ता के साथ हिमांशु शेखर, NDTV इंडिया।